जय हिंद सभी को। उम्मीद है आप बेहतर होंगे, अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। अगर मेरी आवाज़ आप तक आ रही हो तो एक बार बिल्कुल ज़रूर कमेंट कीजिएगा। और चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। कमलेश कुमार जी, मलिंगा हैं, कंचन जी हैं, सभी का स्वागत है। सरिता हैं, रिंकी हैं, पुष्पा हैं, पवन जी हैं, बिल्कुल वेदांत जी हैं, सभी का स्वागत है। वेरी वेरी गुड इवनिंग सभी को। तो आज की क्लास कल से भी शानदार होगी। कल की क्लास के जो कमेंट आए हैं बड़े गजब आए हैं, बड़ा शानदार शानदार कमेंट किया है आप लोगों ने। हाँ चलिए सभी का स्वागत है भाई, वेरी वेरी गुड इवनिंग। आज के सेशन में हम लोग आज कल से कुछ और शानदार और प्यारे से सवाल पढ़ने वाले हैं। आज मॉक टेस्ट नंबर 46 है साइंस की क्लास का, बिहार एसएससी 10+2 और बिहार पुलिस या रेलवे की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो सभी लोग जुड़िए, क्योंकि यहां पर जो अभी क्लास चल रही है वो सिलेबस बहुत ज्यादा मैच खाता हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के सेशन में पहले सवाल की तरफ। और पहला सवाल जो है परखनली टिश्यू से, परखनली शिशु से है, टेस्ट ट्यूब बेबी से है। कमलेश जी बिल्कुल, सोहन कुशवाहा, मलिंगा, बताइए क्या होगा। एकदम पूछा है परखनली शिशु टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है। परखनली टिश्यू जो है टेस्ट ट्यूब बेबी क्या है। यहां पर डिंब का निषेचन गर्भाशय में होता है लेकिन परखनली में विकसित होता है। देखिएगा गर्भाशय में निषेचन होगा तो परखनली में विकसित कैसे होगा। गर्भाशय में निषेचन होता है, गर्भाशय में भ्रूण विकसित होता है। डिंब का निषेचन परखनली में होता है लेकिन यह गर्भाशय में विकसित होता है। मेरे हिसाब से डी ऑप्शन सही है। राम अवतार प्रजापति का भी सही है, बहुत बढ़िया जबरदस्त। डी सरिता का सही है, सोहन का सही है। चलिए बहुत बढ़िया। अगले सवाल जो है ना वो सवाल भी एक तरह से जेनेटिक्स से है। एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्रों का कौन सा संयोजन होता है। भाई जबरदस्त अंदाज में जवाब दीजिएगा किसका सही होने वाला है। एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्रों का संयोजन होता है। आप जानते हैं 44 जो होते हैं ना ऑटोसोम होते हैं, और एक्स एक्स या एक्स वाई इसी को हम सेक्स क्रोमोसोम बोलते हैं। क्या बोलते हैं भाई? इसी को हम सेक्स क्रोमोसोम बोलते हैं, लैंग हाँ लैंगिक गुणसूत्र बोलते हैं। और ये क्या होते हैं भाई? ऑटोसोम्स होते हैं। ऑटोसोम्स का मतलब होता है समजात गुणसूत्र, ये आपके समजात होते हैं, समजात। तो पूछा एक नवजात बालिका की कोशिकाओं में गुणसूत्रों का कौन सा संयोजन होता है, गुणसूत्रों का कौन सा संयोजन होता है। तो यहां पे 44 क्रोमोसोम प्लस एक्स एक्स, इसी को सही मान लेते हैं, यही सही है बिल्कुल।
चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं भाई। बच्चे को लिंग किससे, बच्चे का लिंग किससे निर्धारित होता है? यहां पर गुणसूत्र से, मां का रक्त समूह से, माता पिता के आरएच कारक से, पिता के रक्त समूह से, किससे होगा? सोच के आपको बताना है क्या होगा, यहां पर क्या होगा, जवाब दीजिएगा। बिल्कुल देखिए अब यहां पर लोग बटे हुए हैं डी और ए में। क्या होगा भाई? नेहा बिल्कुल, कमलेश, अभिषेक, राम अवतार, पूजा, रिंकी, एक बार सभी ने शेयर कर दिया क्लास को, एक बार शेयर जरूर कीजिएगा। देखिए गुणसूत्र से लिंग का निर्धारण जो होता है ना वो गुणसूत्र से ही होता है, वो वाई क्रोमोसोम जो होता है ना, वाई गुणसूत्र, उसी से होगा, ब्लड ग्रुप से नहीं होगा, यह हमेशा गुणसूत्र से होगा और वाई क्रोमोसोम से होगा। तो चलिए भाई अगले सवाल पे चलते हैं। पूछा है यहां पे थोड़ा छोटा क्वेश्चन लेते हैं, मेंडल ने किस आधार पर युग्मकों की शुद्धता का नियम दिया था? आप जानते हैं कि मेंडल जो थे, हाँ मेंडल को हम आनुवांशिकी का जनक कहते हैं। इस सवाल का सही जवाब छाप दीजिए कमेंट सेक्शन में, आनुवांशिकी का जनक। साथ में मेंडल साहब ने तीन नियम दिए थे। कितने ला, कितने नियम दिए थे? थ्री ला दिए थे। पहला है law of dominance, law of dominance प्रधानता का नियम। दूसरा क्या है भाई? Law of segregation, law of segregation. तीसरा है law of independent assortment, law of independent assortment. तो आपने देखा कौन कौन से हैं भाई? Law of dominance, law of segregation, law of independent assortment. यहां पर युग्मकों की शुद्धता का नियम, मोनोहाइब्रिड डाई हाइब्रिड क्रॉस नहीं होगा। इसमें मोनोहाइब्रिड में एक जोड़ी विपरीत लक्षण के बीच क्रॉस होता है, एक जोड़ी विपरीत लक्षण के बीच, जबकि डाई हाइब्रिड में क्या होता है? दो जोड़ी विपरीत लक्षण के बीच क्रॉस होता है, दो जोड़ी विपरीत लक्षण के बीच। यहां पर युग्मकों की शुद्धता हमेशा परीक्षण क्रॉस से दिखाई जाएगी या टेस्ट क्रॉस से। देखिएगा तो बैक क्रॉस क्या होता है और टेस्ट क्रॉस क्या होता है। तो टेस्ट क्रॉस में जब भी क्रॉस होगा तो भैया अप्रभावी लक्षण से क्रॉस होगा, रिसेसिव कैरेक्टर से क्रॉस होगा। तो जब अप्रभावी लक्षण से क्रॉस हो तो टेस्ट क्रॉस बोला जाएगा, और बैक क्रॉस में प्रभावी और अप्रभावी दोनों से। क्लियर? चलिए बहुत धन्यवाद। अगले सवाल के तरफ चलते हैं। पूछा इनमें से कौन सा गुणसूत्र है जो पुरुषों में पाया जाता है? इसमें कौन सा गुणसूत्र है जो पुरुषों में पाया जाता है? देखिए ये क्वेश्चन को एक तरह से विवाद की श्रेणी में जा सकता है, लेकिन क्योंकि एक्स भी तो पाया जाता है, एक एक्स एक वाई, यहां पर सेंटेंस बनाने में थोड़ी गलतियां हुई है, एक्स वाई बनाना चाहिए था, एक्स के साथ वाई बनाना चाहिए था, एक्स के साथ क्या बनाना चाहिए था, वाई, लैंगिक गुणसूत्र में। चलिए अगले सवाल के तरफ चलते हैं भाई। निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्प विकसित अंग है? निम्नलिखित में से कौन सा एक अल्प विकसित अंग है? बताइए भाई क्या होने वाला है? अल्प विकसित अंग इसमें से कौन सा है बताइए। अल्प विकसित अंग, तो यहां पे याद रखिएगा जिसको हम वेस्टिजियल आर्गन कहते हैं, वेस्टिजियल आर्गन कौन कौन से होते हैं? तो वेस्टिजियल आर्गन के तौर पे हम किसको किसको लेते हैं भाई? एक हम लेते हैं भैया अपेंडिक्स को, अपेंडिक्स को, और दूसरा हम किसको लेते हैं? अपेंडिक्स के अलावा हम किसको लेते हैं? तो हम ईयर पिन्ना लेते हैं, ईयर पिन्ना लेते हैं। कान के नीचे का जो हिस्सा है, जो मेल में किसी काम का नहीं है, फीमेल में तो गहना पहन लो भैया, झुमका बाली पता नहीं और भी जितने गहने होते होंगे, ये अपेंडिक्स। क्लियर? हाँ चलिए, समरूप अंग किसे कहेंगे? समरूप, जवाब देना, समरूप अंग किसे कहेंगे? होमोलागस पार्ट आर, होमोलागस क्या है? समरूप अंग कौन से? समरूप अंग बताइए किसे कहेंगे? हाँ, समरूप अंग किसे कहेंगे? रचना में समान है, कार्य में समान है, रचना व कार्य दोनों में समान है, कार्य विहीन है, क्या कहेंगे इनको? देखिए कार्य विहीन तो नहीं होगा। समरूप अंग रचना और कार्य दोनों में क्या होते हैं? समान होते हैं, समरूप अंग, बिल्कुल। समवृत्ति अंग क्या होते हैं? समवृत्ति, तो ये क्या होते हैं? उत्पत्ति में, हाँ, उत्पत्ति में अलग होते हैं, कार्य में समान होते हैं, ये कार्य में समान होते हैं, ठीक ना। एनालागस बोलते हैं इनको, एनालागस, एनालागस बोलते हैं, है ना। चलिए अगला जवाब दीजिएगा। आर्कियोप्टेरिक्स किन वर्गों के प्राणियों के बीच की योजक कड़ी है? ऐसे ही वायरस को कहा गया है, विषाणु को भी कहा गया है योजक कड़ी, ऐसे ही हम युगलिना को भी कहते हैं। तो युगलिना को कहते हैं तो हम कहते हैं प्लांट और एनिमल को जोड़ता है, यानी यह फोटोसिंथेसिस भी कर सकता है और दूसरे जीवों से भोजन भी ग्रहण कर सकता है। और विषाणु क्या है भाई? लिविंग भी है, और विषाणु क्या है? नॉन लिविंग भी है। बोलो, लिविंग भी है और साथ में क्या है? नॉन लिविंग भी है। आर्कियोप्टेरिक्स में चिड़िया का गुण तो है, तो चिड़िया कहां कहां पे? पक्षी आपके पास तीन जगह पे, मैमल्स का गुण नहीं है। तो अब आपके पास उभयचर, पक्षी पानी में होगी नहीं, सरीसृप और पक्षी, यानी ऑप्शन नंबर बी। कोई है वीर बहादुर जिसका आंसर बी रहा हो? क्या होगा आर्कियोप्टेरिक्स का सही जवाब? क्या होगा? आर्कियोप्टेरिक्स एक पक्षी भी था और एक सरीसृप भी था। यादव जी, सुचिता, जबरदस्त जवाब है भाई।
बहुत बढ़िया, सबकी एक एक भूमिका है, सबको शेयर करना है, सबको लाइक करना है, एकदम जहां जहां इच्छा हो सभी लोग एक बार शेयर करें क्लास को। एम्फीबियन पौधों का निम्नलिखित में से एम्फीबियन पौधा किसे कहा गया? एम्फीबियन पौधा मैंने, अच्छा अच्छा, यहां देखिएगा, अगर हम प्लांट किंगडम की बात करें, पादप जगत की बात करें मेरे भाई, अगर हम प्लांट किंगडम की बात करें तो प्लांट किंगडम बताओ, हाँ, पाज, पादप जगत के कितने उपवर्ग हैं? पांच। कौन कौन से भाई? सबसे पहले क्या आता है? थैलोफाइटा, बोलते चलिएगा भाई, थैलोफाइटा। दूसरा क्या आता है भाई? ब्रायोफाइटा, बोलो याद है, ब्रायोफाइटा। तीसरा क्या होता है? थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा। तीसरा होता है टेरिडोफाइटा। क्या होता है तीसरा? टेरिडोफाइटा। चौथा क्या होता है भाई? प्लांटी होता है। और पांचवा क्या होता है? एनिमेलिया। प्लांटी और क्या होता है भाई? एनिमेलिया होता है। तो यही होगा। एक बार देखिएगा, थैलोफाइटा किसका समूह है? शैवाल का। इसमें ना जड़ है, ना तना है, ना पत्ती है, ना जड़ है, ना तना है, ना पत्ती है। लेकिन पौधों का उभयचर किसे कहा गया? पौधों का उभयचर कहा गया ब्रायोफाइटा को। किसे कहा गया? ब्रायोफाइटा को। यहां पे इसी को कहेंगे, ब्रायोफाइटा को कहेंगे। ध्यान दीजिएगा। और जिम्नोस्पर्म को हम अनावृत बीजी कहते हैं। जिम्नोस्पर्म को हम क्या कहते हैं? अनावृत बीजी कहते हैं। अनावृत बीजी हम किसे कहेंगे? जिम्नोस्पर्म को। चलिए एनिमेलिया आप, अरे sorry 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 sorry, यहां पे मिस्टेक हो गया था लास्ट में बेटा, दो मिस्टेक हो गए थे, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, इसको आवृत बीजी कहते हैं। यही आपके पुष्पीय पादप होते हैं। क्या होते हैं? पुष्पीय पादप होते हैं। चलिए एक सवाल का जवाब दीजिएगा, सुनहरे धान में किस चीज की प्रचुरता होती है? सुनहरे धान, गोल्डन राइस की बात किया हुआ है। अगर आपसे गोल्डन राइस की बात करेगा तो क्या कहेंगे, क्या पाया जाएगा? ऐसे ही क्लोरेला एल्गी के बारे में आपने पढ़ा होगा, क्लोरेला एल्गी ये जो अंतरिक्ष यात्रियों का भोजन है, जो भी अंतरिक्ष यात्री होते हैं ना, इनका भोजन क्या होता है? क्लोरेला एल्गी होता है। क्या होता है भोजन? क्लोरेला एल्गी होता है। यहां पर इनके लिए क्या होगा भाई? विटामिन ए होगा। गोल्डन राइस में क्या मिलता है? विटामिन ए, गोल्डन राइस में। बहुत बढ़िया। चलिए अगला पूछा, टर्मिनेटर तकनीक उसके द्वारा उत्पन्न निम्न में से किस विकार के द्वारा है? टर्मिनेटर, टर्मिनेटर तकनीक से हम क्या बनाते हैं भाई? टर्मिनेटर तकनीक से हम बीज उत्पन्न करते हैं। जो भी एग्रीकल्चर में टर्मिनेटर एक टेक्निक है, टर्मिनेटर टेक्निक से हम क्या उत्पन्न करते हैं? तो सीड डेवलप करते हैं, सीड बीज उत्पन्न करते हैं। और ये बीज दूसरी पीढ़ी में बंध्यग्रस्त होते हैं। ये बीज जो होते हैं, ये हाँ, ये जो बीज होते हैं वो दूसरे पीढ़ी में क्या होते हैं? बंध्यग्रस्त होते हैं। तो यहां पर सी ऑप्शन होगा। पूछा है साधारणतः ओरोबैंकी खरपतवार पाई, हाँ खरपतवार है, कहां पाई जाती है? ओरोबैंकी कहां पाई जाएगी? ओरोबैंकी बताइए, कितने लोग ऐसे हैं जो तंबाकू के बारे में बताएंगे? ओरोबैंकी कहां पे पाई जाएगी? और कितने लोग हैं जो चना या धान बताएंगे? वैसे धान के खेत के बारे में कहें तो धान का जो खेत है उसको आप जानते होंगे सबसे छोटा परितंत्र है, सबसे छोटा कृत्रिम परितंत्र है, परितंत्र धान का खेत। धान के खेत में बैक्टीरिया पाया जाता है मिथेनोजन। क्या पाया जाता है? मिथेनोजन। अमोनिया, हाँ मीथेन गैस निकलती है, मीथेन गैस निकलती है। और धान के बारे में और याद रखिएगा कि धान के बारे में, हाँ तंबाकू में निकोटीन है, तंबाकू के खेत से क्या होता है? ओरोबैंकी खरपतवार कहां पाई जाती है? तंबाकू में। और इसी तंबाकू से टोबैको मोज़ेक वायरस की खोज हुई थी। टोबैको मोज़ेक वायरस की खोज का मतलब समझ रहे हैं, प्रथम विषाणु की खोज। प्रथम विषाणु हम किसे कहते हैं? टोबैको मोज़ेक वायरस को। प्रथम विषाणु कौन, कौन सा है? Tobacco mosaic virus. और टोबैको मोज़ेक वायरस के बारे में याद रखिएगा, इसकी खोज इवानोव्स्की ने की थी। इसकी खोज किसने की थी? इवानोव्स्की ने की थी। और एक और बात, अगर हम आपसे जीवाणु की खोज पूछे तो कमेंट में बताइएगा जीवाणु की खोज किसने की थी, जीवाणु की खोज किसने की थी, कमेंट करिए, बताइए क्या होगा भाई। एंटनी वान लीवेनहाक, बहुत बढ़िया। निम्नलिखित में से कौन सा परजीनी पादप है? परजीनी पादप भी हम तंबाकू को मानते हैं, परजीनी पादप भी हम किसको मानते हैं? तंबाकू को मानते हैं। बिल्कुल भैया, अब अजय जी बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी आरओ आरओ के एग्जाम के समाप्त होते ही। चलिए अगला क्या है, इसमें कौन सी बीमारी समानतः मच्छरों के द्वारा फैलती है? कौन सी बीमारी ऐसी है जो मच्छरों के द्वारा फैलती है? अब यहां पर मच्छर के नाम लिख रहे हैं और रोग लिख रहे हैं, देखिएगा एक तरफ मच्छर और दूसरे तरफ रोग, एक तरफ मच्छर और दूसरे तरफ डिजीज।
तो बताइए मच्छर और रोग में सबसे पहले मादा एनाफिलीज, कौन सा मच्छर है? मादा एनाफिलीज। मादा एनाफिलीज से बताइए कौन सा रोग होगा? बताइए। मादा एडीज एजिप्टी, मादा एडीज एजिप्टी। अगला बताइएगा मादा क्यूलेक्स। ये सब मच्छर है जिनसे रोग फैलता है। बताइएगा कौन सा रोग फैलता है? अगर हम आपसे कहते हैं मादा एनाफिलीज से, मादा एनाफिलीज से फैलता है मलेरिया। अगर हम कहते हैं मादा एडीज एजिप्टी से, तो एडीज एजिप्टी से क्या फैलेगा? डेंगू। एडीज एजिप्टी से क्या फैलेगा? चिकनगुनिया, चिकनगुनिया। अगर हम क्यूलेक्स कहें तो फाइलेरिया, क्यूलेक्स कहे तो क्या फैलेगा भाई? फाइलेरिया फैलेगा, याद रहेगा। तो यहां पर क्या फैलेगा? मलेरिया। क्या फैलेगा? मलेरिया फैलेगा। हाँ, प्लाज, अब ये वाहक है मच्छर, यहां पर क्या है? वाहक है, कैरियर है। कारक तो प्लाज्मोडियम होगा, कहीं विषाणु होगा, कहीं कृमि होगा, कारक कोई और होगा। विषाणु जनित रोग इसमें पूछा हुआ है। ओके भैया फातिमा जल्दी जवाब देना है। आदर्श, पुष्पा, रिंकू, रिंकू भी आ गए हैं। हाँ बताएं क्या होगा? विषाणु जनित रोग कहता है तो हम आपसे पूछे थे कि भैया डीएम पीएम का रिश्ता बेस्ट वाला फार्मूला याद है ना? डी से क्या होता था भाई? डेंगू, डेंगू विषाणु से होता है। एम से क्या होता था? मम्स, गलसुआ बोलते हैं, गलसुआ। एम से क्या होता है भाई? गलसुआ होता है। पी से क्या होता है? पोलियो, ये भी विषाणु से होता है। मिजल्स, खसरा, खसरा, मिजल्स क्या है? खसरा है। डीएम पीएम का रिश्ता बेस्क, यहां पे रिश्ता। अब देखिएगा यहां पे एक एक जवाब देना है। आर से क्या होगा? रेबीज होगा। आई से क्या होगा? इन्फ्लुएंजा होगा, आई से इन्फ्लुएंजा। एस से क्या होगा? स्वाइन फ्लू, ये सब विषाणु से होता है। एच से हर्पीज, बोलो क्या होगा? हर्पीज, ट्रैकोमा, एड्स का नाम तो सुना ही होगा, एड्स, ये सब विषाणु से होने वाले रोग हैं। और यहां पर बेस्क याद रखिएगा, बेस्क। बी से बर्ड फ्लू, ई से इंसेफेलाइटिस, इंसेफेलाइटिस, और एस से स्मॉल पॉक्स होला हो, और सी से क्या होता है भाई? कॉमन कोल्ड, कॉमन कोल्ड। ये सारे वो रोग हैं जो विषाणु से होते हैं। ये टीबी है दोस्त, टीबी, डिप्थीरिया, ये जीवाणु से होता है। टीबी किस जीवाणु से होगा? माइकोबैक्टीरियम, हाँ बैसिलस, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस, और यहां पे डिप्थीरिया माइकोबैक्टीरियम डिप्थीरी से होगा, माइकोबैक्टीरियम डिप्थीरी से। यहां खसरा होगा। टाइफाइड किससे होता है? साल्मोनेला टाइफी से होगा। अच्छा ये बात बताओ, टाइफाइड का टीका कौन सा है? टाइफाइड का टीका का नाम क्या है? टैब। तपेदिक का टीका क्या होता है? बीसीजी। डिप्थीरिया का टीका क्या होता है? डीपीटी। डिप्थीरिया का टीका क्या होता है? डीपीटी। ओके चले आगे। अब यहां पे थोड़ा जल्दी से धुआंधार जवाब दे दो भाई। एप्लीकेशन पर कोई फोन नहीं उठा रहा भैया, रात में अब इस समय कौन फोन उठाएगा, इस समय केवल टीचर ही मिलेंगे। बताइए क्या होगा जवाब। बिल्कुल कल सुबह फोन कीजिएगा, मैसेज डाल दीजिए, आपका बिल्कुल समस्या का समाधान हो जाएगा। पूछा इनमें से कौन सा विषाणु जनित रोग है? विषाणु जनित रोग यहाँ पे खसरा है, बाकी ये तो विटामिन डी के कमी से होगा, सिफिलिस जीवाणु की कमी से, बेरी बेरी भी विटामिन के कमी से होगा। अगला पश्चिम ब्लाट, वेस्टर्न ब्लाटिंग किसके नैदानिक परीक्षण के लिए होता है? वेस्टर्न ब्लाटिंग आपसे पूछा जा रहा है, वेस्टर्न ब्लाटिंग टेक्निक की बात, तो बताइए वेस्टर्न ब्लाटिंग से हम किसका परीक्षण करते हैं? एड्स का। वेस्टर्न ब्लाटिंग से हम क्या करते हैं? एचआईवी का टेस्ट करते हैं। तो वेस्टर्न ब्लाटिंग से एड्स हो गया, डेंगू हो गया, ये सब रोगों का इलाज करते हैं। हाँ बिल्कुल एचआईवी का टेस्ट करते हैं। हाँ यहां पे आप कोविड ले सकते हैं, कोरोना ले सकते हैं। ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध, ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध मुख्यतः कौन सी वैक्सीन प्रयोग की जाती है? ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध, तो ट्यूबरकुलोसिस के विरुद्ध जो वैक्सीन है उसका नाम बीसीजी है। बी से होता है बैसिलस, बैसिलस एक बैक्टीरिया का टाइप है जिसको हम छड़नुमा बैक्टीरिया कहते हैं। और सी से होता है कालमेट, सी से क्या होता है? कालमेट। और जी से होता है गुआरिन, कालमेट और गुआरिन। क्या होगा भाई? कालमेट और गुआरिन, कालमेट और गुआरिन याद रहेगा। तो यहां पे टीबी के लिए क्या है? बीसीजी। अच्छा टीबी का और नाम क्या है? टीबी का नाम है तपेदिक। अच्छा टीबी का दूसरा नाम और भी नाम याद है क्या आप लोगों को? टीबी के थोड़ा दो तीन नाम बता दो। तपेदिक हो गया, टीबी हो गया, ट्यूबरकुलोसिस हो गया, और नाम क्या होगा? यक्षमा हो गया, यक्षमा हो गया, श्वेत प्लेग हो गया, ये सब टीबी के नाम है।
हाँ ये सब किसके नाम है? कुष्ठ, ये कौन है सोहन? अरे भैया कुष्ठ दूसरा रोग है हो। अरे पगला कुछ बोल देते हैं सब। हाँ देखिए, या तो याद होता है या तो नहीं याद होता, लेकिन चलिए कोई नहीं, कोशिश करने वाले भी होने चाहिए, कोशिश करने वालों से भी बिल्कुल। यहां पर जवाब देना है। पूछा है सिरोसिस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? यह जवाब आपसे चाहिए था। सिरोसिस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? मस्तिष्क, जिगर, हृदय और गुर्दा। बताइए, बताइए क्या होगा? सिरोसिस रोग किससे है? तो जिगर यानी लीवर के लिए। सिरोसिस रोग किसके लिए है? लीवर के लिए, लीवर के लिए। और किडनी में क्या होगा? स्टोन। किडनी स्टोन का नाम क्या है भाई? किडनी में कौन सा स्टोन पाया जाता है? Calcium oxalate. किडनी में कौन सा स्टोन पाया जाता है? Calcium oxalate. बोलिए किडनी के स्टोन का नाम। एपनिया। अच्छा हाँ पूछा है स्लीप एपनिया एक रोग होता है स्लीप एपनिया। पूछा है सोते समय बात करता है व्यक्ति कि मुस्कुराता है कि खराटा मारता है कि चलता है? हाँ इसमें क्या जवाब दोगे रिंकू? हाँ इसमें से आप लोगों में से कोई ऐसा है जिसको सोने में चलने की आदत है? क्या बताइए? नेहा कह रही सर जी खराटा मारने की आदत है। अच्छा नींद में इंसान अगर खराटा मारेगा, अच्छा स्नोरिंग, ओके क्लियर है, ऑप्शन क्या हो जाएगा ये सी। चलिए एकदम सही जवाब है, सबने जवाब दिया भाई, सबको लग रहा है अनुभव है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन किससे संबंधित है? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन किससे संबंधित है भाई? अल्ट्रा फिल्ट्रेशन बताओ, आप जानते हैं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन? ये देखिएगा ये किसका स्ट्रक्चर है, इसी को हम कहते हैं नेफ्रॉन। नेफ्रॉन सुने हो? पूछा जाएगा पीसीटी कहां पाया जाता है तो कहना पीसीटी ये है। डीसीटी कहां पाया जाएगा कहना नेफ्रॉन में। पूछेगा बाउमेंस कैप्सूल कहां पाया जाएगा तो क्या बताएंगे आप लोग? नेफ्रॉन। और ग्लोमेरुलस कहां पाया जाएगा? नेफ्रॉन में। ग्लोमेरुलस भी कहां पाया जाएगा? नेफ्रॉन में। ये क्या है भाई? ग्लोमेरुलस है।
तो ग्लोमेरुलस भी पाया जाता है नेफ्रॉन में, याद रहेगा। ग्लोमेरुलस कहां पाया जाता है? नेफ्रॉन में। चलिए अगला जवाब है, यहां पर पूछा था अल्ट्रा फिल्ट्रेशन कहां होता है? किडनी में। और किडनी में कहां होता है? तो बोमेन्स कैप्सूल में, यहीं पर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन होता है। किडनी की क्रियात्मक इकाई है। आप जानते हैं नर जनन तंत्र की अगर हम बात करें, नर जनन तंत्र की, तो नर जनन तंत्र में ये क्या है? टेस्टीज है। और इसी टेस्टीज में आप जानते हैं बहुत सारे सेल पाए जाते हैं, और यहीं से क्या होता है, हाँ, रेटी टेस्टीज वासा इफ्रेंसिया, और आप जानते हैं, ठीक है, ठीक है, आगे जाके ये क्या बनाता है? यूरेथ्रा नामक एक आम मार्ग बनाता है। तो यहां पे क्या होगा भाई? डी ऑप्शन होगा, बिल्कुल डी ऑप्शन होगा, यूरेथ्रा होगा। इंग्लिश में गलत हो गया था, यूरेथ्रा होगा। यहां देखो पूछा है परकिंजे फाइबर कहां पाए जाते हैं? परकिंजे फाइबर, ये दिल देखो, दिल को ये देख रहे हो, इसी में चार चैम्बर होते हैं, और इसी चार चैम्बर में यहां पर एसए नोड पाया जाता है और यहां पर एवी नोड पाया जाता है। एसए नोड को एवी नोड से जोड़ते हैं और यहीं पर परकिंजे फाइबर होते हैं, परकिंजे फाइबर। तो इसको हम क्या बोलते हैं? SA node. एक एसए नोड हो गया, दूसरा एबी नोड हो गया। तो परकिंजे तंतु में विशिष्ट है, क्या है जो परकिंजे तंतु में विशिष्ट है बताइए? परकिंजे तंतु क्या करता है? मस्तिष्क में न्यूरॉन है ना बाबा, रक्त में कोशिकाएं नहीं, त्वचा में ग्रंथि कोशिकाएं नहीं, हृदय में स्नायु तंत्र है। नर्व फाइबर है जो हार्ट, हाँ, जो क्या करेगा भाई? हार्ट बीट में मदद करेगा, जो पंपिंग में मदद करेगा, जो सिस्टोल और डायस्टोल में मदद करेगा। अच्छा, एक बार वन, हाँ, कार्डियक आउटपुट कितना होता है पता है आपको? कार्डियक आउटपुट का मतलब होता है जब मनुष्य का हृदय एक बार धड़कता है, मनुष्य का जब हृदय एक बार धड़कता है ना, तो उस धड़कन में तो उस धड़कन में क्या होता है, 70 एमएल ब्लड आता है। एक धड़कन में कितना एमएल ब्लड आता है, 70 एमएल। और एक मिनट में हमारा हृदय कितनी बार धड़कता है, 72 बीट, 72 बीट। तो हम जानते हैं कि 72 में अगर 70 एमएल से मल्टीप्लाई कर देना तो 5040 एमएल होगा, और इसी को हम लगभग 5 लीटर मान लेते हैं। तो एक बार जब हार्ट बीट में 5 लीटर, एक मिनट में कितना लीटर ब्लड पंप होता है, 5 लीटर एक मिनट में। और यहां पे क्या होगा, 70 से 80। अच्छा, कार्डियक साइकिल कितने देर का होता है, हृदय चक्र, कार्डियक साइकिल कितने देर का होता है, 0.8 सेकेंड का होता है, 0.8 सेकेंड का। फिर ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। पूछा है हमारी त्वचा के नीचे छोटी रक्त वाहिकाओं को क्या कहा जाता है? छोटी रक्त वाहिकाओं को क्या कहा जाता है? जैसे अगर हम बात करें ना, महाधमनी होती है, और महाधमनी जो होती है ना, महाधमनी धमनी होती है, महाधमनी धमनी को ब्लड देगी, धमनी किसको ब्लड देगी? केशिका को। किसको ब्लड देगी? केशिका को। और केशिका से ब्लड कहां आएगा? सिरा में। सिरा से ब्लड कहां आएगा? महाशिरा में। सिरा से ब्लड कहां आएगा? महाशिरा में। तो आपको यह ध्यान पे रखना है, ऊपर आपकी महाधमनी और धमनी है, नीचे सिरा और महाशिरा है। त्वचा के नीचे की छोटी रक्त वाहिकाओं को क्या कहा जाता है? केशिका, कैपिलरी कहा जाता है। और इसी कैपिलरी से आपके ऑक्सीजन और इसी कैपिलरी से ऑक्सीजन को और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट होता है। ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का ट्रांसपोर्ट किससे होता है? केशिका से होता है। चलिए, पूछा है रुधिर का कार्य क्या होता है? तो रुधिर का कार्य क्या है? तो पहला कार्य तो है ऑक्सीजन का परिवहन। पहला कार्य क्या है भाई? ऑक्सीजन का परिवहन है। अच्छा, ऑक्सीजन का जो परिवहन होता है उसमें हीमोग्लोबिन जो है 97% परिवहन करता है और 3% कौन करता है? प्लाज्मा। तो 97% करता है हीमोग्लोबिन और तीन परसेंट, थ्री परसेंट कौन करता है? प्लाज्मा। अच्छा, दूसरा देखिएगा, अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कहें तो कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन कौन करता है? तो यहां पर देखिएगा हीमोग्लोबिन कितना करेगा, सबसे ज्यादा बाइकार्बोनेट के रूप में होता है, सत्तर प्रतिशत। लोगों को याद नहीं रहता है, गलती हो जाती है। हीमोग्लोबिन और आपका प्लाज्मा बचा, तो यहां पे प्लाज्मा से होता है सात प्रतिशत और बाकी तेईस प्रतिशत होता है हीमोग्लोबिन से। तो यहां पर ऑक्सीजन का परिवहन हो गया रक्त से। इसके अलावा किसका परिवहन होता है? इसके अलावा अमोनिया का परिवहन होता है, अमोनिया करे यूरिया का, यूरिया का परिवहन होता है। इसके अलावा भैया और भी जो आपके पोषक तत्व और जल है, जल को नियंत्रित किया जाता है। यहां पर पूछा है गैस विकसित होती है जब जिंक हाइड्रो, हाँ यहां पर पूछा है कौन सी गैस निकलेगी। जिंक जैसे जेडन है, जिंक अगर हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कार्य करे तो कौन सी गैस उत्सर्जित होगी, बताइए यहां पर क्या जवाब देंगे। लाइक वाइक सभी लोग कर लिए क्लास को। अब देखिए दिलशाद अहमद जी खैरियत है ऑल फ्रेंड्स। अब ये पूछ रहे हैं अपना खैरियत भी बताइए भाई क्या होगा। सभी लोग मस्त है, सब लोग एकदम बढ़िया, नींद वाद तो नहीं आ गई भैया? लड़कों से विनम्र निवेदन है कि वैलेंटाइन डे का सप्ताह शुरू हो गया है, इस चक्कर में न पड़िएगा, अपना कैरियर बनाइएगा, ठीक है। जब सिलेक्शन हो जाएगा तो सब कुछ बढ़िया बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। और इस चक्कर में रहेंगे तो बिल्कुल एकदम निश्चिंत होकर तैयारी कीजिए। क्या बनेगा भाई, यहां पे जिंक क्लोराइड बनेगा और साथ में कौन सी गैस निकलेगी, हाइड्रोजन गैस निकलेगी। क्या बनेगा भाई, हाइड्रोजन गैस निकलेगा। भाई लड़के तो इसीलिए पढ़ाई कर रहे हैं बहुत सारे, हाँ क्लास में भी इसीलिए आते हैं कि भैया जो कल जिससे बात हो रहा था सर के क्लास में चैट में, आज उससे बात हो रहा है कि नहीं, तो आधा तो इसी चक्कर में लड़के पढ़ रहे हैं। अब बिल्कुल बाकी लड़कियां तो भैया पढ़ लेती हैं, वो तो कितना संघर्ष करके मेहनत से बाहर निकलती है पढ़ाई करने के लिए। हाँ यहां पर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु उभयधर्मी ऑक्साइड बना सकता है? उभयधर्मी ऑक्साइड, उभयधर्मी ऑक्साइड का क्या मतलब है भाई? उभयधर्मी कहेंगे सर जी जो खट्टा भी हो और कड़वा भी हो। खट्टा हो का मतलब जो अम्लीय हो और कड़वा हो का मतलब क्षारीय हो।
जो क्षारीय हो और जो अम्लीय हो। हाँ हाँ बिल्कुल। तो उभयधर्मी ऑक्साइड जो होते हैं उसमें प्लेटिनम ऑक्साइड है, जिंक ऑक्साइड है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड है। तो यहां पर क्या बनेगा भाई? जिंक ऑक्साइड बनेगा। क्या बनेगा? जिंक ऑक्साइड बनेगा एकदम। तो हाँ बिल्कुल, लड़कों को समझ में भी आता है, मेरी बातें बहुत समझ में आती है लड़कों को, लगता है कि यही एक ऐसे मास्टर हैं जो हम लोग का दुख दर्द समझते हैं। हाँ वो समझते हैं, पहले ही बता देते बाबू इस चक्कर में ना रहो। और दूसरी बात बहुत जरूरी बात है, ये बात हमेशा ध्यान पे रखिएगा जीवन में, जितने भी लड़के लड़के क्लास में है कि नहीं, लड़कियों को समझदार है लड़के, तो लड़कियों को नहीं कह रहा हूं, लड़कों को कह रहा हूं, क्लास में है ना, एक बात याद रखिएगा बिल्कुल कि कभी किसी के मुस्कुराहट पर, हंसी पर, हंसी से कुछ डिक्लेयर मत कीजिएगा। जीवन में कभी कोई लड़का हंसता है, मम्मी पापा बाकी लोग हंसते हैं तो अलग बात है, अगर कभी कोई फीमेल ब्रिगेड में कोई हंस दिया, मुस्कुरा दिया, उसका कोई मायने नहीं होता। आप आराम से अपनी पढ़ाई करिएगा। हाँ बिल्कुल, यही एक बात समझानी थी। क्लियर है, समझ में आ गया कि नहीं? अभी बहुतों को समझ में आया होगा, कल समझ में आएगा कुछ को। अच्छा, जब लेड नाइट्रेट का एक अणु गर्म किया जाता है, लेड नाइट्रेट, लेड नाइट्रेट का एक अणु गर्म किया जाता है तो ऑक्सीजन के कितने मोल उत्पन्न होते हैं बताओ भाई? क्या होगा भाई? लेड नाइट्रेट के जब अणु को गर्म किया जाता है तो यहां पर एक रिएक्शन मैं आपको बताता हूं, थोड़ा ध्यान दीजिएगा। लेड ऑक्साइड बनेगा, साथ में ऑक्सीजन भी बनेगा और आपका नाइट्रोजन डाइऑक्साइड भी बनेगा। तो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड बनेगा और ऑक्सीजन बनेगा। अब देखो यहां पर नाइट्रोजन दो दूना चार है, तो यहां पर पूछा है एक, जब लेड नाइट्रेट का एक अणु गर्म किया जाता है, यहां पर लेड नाइट्रेट का दो अणु गर्म किए हैं, तो पूछा है तब ऑक्सीजन गैस के दो मोल उत्पन्न होते हैं। अब इन्हें आधा है, एक करेंगे तो आधा हो जाएगा, ये नहीं है। नाइट्रोजन NO2 के एक मोल नहीं, चार का आधा करोगे कितना आएगा दो, तो NO2 का दो मोल उत्पन्न होगा। जब एक मोल लेड नाइट्रेट लोगे तो NO2 के कितने मोल बनेंगे, दो मोल बनेंगे। कहोगे जी सर जी समझ में आ गया। अब ये देखो किस रासायनिक अभिक्रिया में यौगिक बनाने के लिए दो यौगिकों के बीच बॉन्ड या आयनों का विनिमय होता है। जैसे देखो बेरियम सल्फेट है और हाँ और सोडियम क्लोराइड है, या ऐसे देखो Na2SO4 है और आपका यहाँ पे बेरियम क्लोराइड है, तो यहाँ पर क्या होगा, इसका बांड टूट जाएगा और इसका भी बांड टूट जाएगा। अब यहाँ नया रिश्ता बनेगा, पुराने रिश्ते छोड़ के नए रिश्ते यहाँ बनेंगे, बेरियम सल्फेट बनेगा और यहाँ सोडियम क्लोराइड बनेगा। तो क्या होगा, दो यौगिकों के बीच बांड या आयनों का विनिमय क्या कहलाता है, दोहरा विस्थापन कहलाता है। हाँ, रिडॉक्स, रिडॉक्स नहीं होगा, यहां पर क्या होगा, दोहरा विस्थापन। देखो कितना आसान था नहीं, आप पूछा है ना इसमें कि बॉन्ड या आयन का क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। ठीक है सोहन, एक्सचेंज, आयन का जब एक्सचेंज होगा तो क्या होगा, दोहरा विस्थापन होगा, है ना। क्लियर है कि नहीं? चलिए दोस्तों, क्लास को थोड़ा एक विषम परिस्थिति में क्लास को यहीं पे ब्रेक करना पड़ रहा है, ठीक है, तो आपसे क्षमा चाहेंगे। ओके, एक साथी टीचर हैं, उनके यहाँ पारिवारिक शोक है, इस वजह से उनके ताऊ जी की डेथ हो गई है, जिस वजह से तो भैया क्षमा चाहेंगे आज की क्लास के लिए। आज इसके बाद क्योंकि अभी स्टूडियो में ज़्यादा लोग नहीं है तो हमको जाना पड़ेगा, बाकी क्लास कल करते हैं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को। ऐसे ही उम्मीद करते हैं आज की क्लास आपको समझ में आई होगी। तो सभी को जय हिंद, धन्यवाद सभी को।